Hello my friends, welcome to my channel gardening at home. और आप देख रहे हैं हमारे गार्डन में जो खूबसूरत सा fountain मैंने क्रिएट करवाया है। आज इसका पूरा प्रोसेस मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। बिल्कुल शुरू से कैसे कैसे मैंने ये fountain creation करवाया है आप लोगों से शेयर करूँगी, ताकि आप लोगों के लिए भी इजी हो जाए अगर आप लोग भी अपने गार्डन में इस तरीके का fountain creation कराना चाहते हैं। तो चलिए देखते हैं। ये है लुक, देखिए मेरे बिल्कुल बैकयार्ड गार्डन का पहले का, पहले बिल्कुल इसी तरीके से था, बस एक प्लांट था ये हिबिस्कस का बड़ा सा और ये हमारे बनाना, बाकी यहाँ पे कोई भी प्लांट नहीं लगा हुआ था। और बिल्कुल, और ये है वो कॉर्नर जहाँ पे मैं fountain क्रिएट करवाने वाली हूँ। बिल्कुल स्पेस यहाँ पे थोड़ा सा इस तरीके से है कि आ, पीछे से बिल्कुल थोड़ा सा गहरा है ये स्पेस, और मेरा जो बैकयार्ड है वो बिल्कुल चौकोर शेप में है, तो थोड़ा पीछे ये गहरा है ये लोकेशन। और यहीं पे मैं fountain का क्रिएशन करवाने वाली हूँ। और बिल्कुल एंट्रेंस पॉइंट से अगर आप इसमें आएंगे और fountain सामने ही, तो बहुत ही खूबसूरत लुक आने वाला है। तो ये इस तरीके का स्पेस है। और यहाँ पे मैंने सबसे पहले इस तरीके से फर्स्ट स्टेप करवाया इन बड़े-बड़े पत्थरों से। ये आप देख रहे हैं ना, ये बड़े-बड़े पत्थर, तो ईंटें मैंने यूज़ नहीं किए हैं, ईंटों की जगह मैंने ये बड़े-बड़े पत्थर लगाए हैं। जैसे आप बिल्कुल ईंटों का ब्रिक जोड़ते हुए चलते हैं, उसी तरीके से ये बड़े-बड़े पत्थर बिल्कुल इन्होंने इस तरीके से जोड़ते हुए ये राउंड शेप, आगे से मैंने थोड़ा राउंड शेप किया है और पीछे एक वॉल मैंने दिया हुआ है, क्योंकि हम पीछे इसके ऊपर एक और स्टेप डलवाएंगे। तो थ्री स्टेप में मेरा fountain बनने वाला है। तो तीन स्टेप के लिए मैंने आगे का जो स्टेप है वो काफ़ी गहरा मैंने ये पॉन्ड बनवाया है और पीछे एक दीवार बना दी है जिसके ऊपर थोड़ी सी ढलाई होगी और उसी के ऊपर नेक्स्ट स्टेप जाएगा। जिस तरीके से छत ढलते हैं ना, उसी तरीके से एक स्टेप जाएगा और उस पर हमारा सेकंड स्टेप आएगा। और ये पत्थर हम लोगों ने बिल्कुल जैसे ईंटें जोड़ते हैं उसी तरीके से सीमेंट जोड़ जोड़ के हमने ये राउंड शेप बनवा दिया है। तो आप देख रहे हैं फर्स्ट स्टेप जो है हमारा ये रेडी हो गया। और जहाँ जहाँ जगह बची हुई है वहाँ पे हम लास्ट में छोटे छोटे से स्टोन्स लगवाएंगे। बीच में मैंने होल करके ये एक पाइप लगवा दिया है और वहाँ पे मैं सीमेंट से इसको ब्लॉक करवा दूँगी, ताकि हम जब fountain ऊपर से आ, बिल्कुल हमें जब पानी गिरना है तो ये पाइप यहाँ पे मैंने ये डलवा दिया है और बिल्कुल इसी ये पाइप ऊपर हमारे सेकंड स्टेप थर्ड स्टेप तक जाएगा। और पीछे जो है वहाँ पे थोड़े मैंने जो ब्रिक्स बचे हुए थे, आ, जो हमारे आ, बचे होते हैं ना ईंटें पत्थर, उनको डलवा दिया है और उसी के ऊपर हम ढलाई करवाएंगे सेकंड स्टेप के लिए। तो इस तरीके से ये हमारा क्रिएशन रेडी हो गया। अब इस पर हम ढलाई करवाएंगे सेकंड स्टेप के लिए, बिल्कुल छत जैसे ढलता है। और उसके बाद हम अपनी सेकंड स्टेप बिल्कुल राउंड शेप में, जैसे हमारा ये पहला है ना वैसे ही होगा और ये पाइप हमारा ऊपर तक जाएगा। सीधे बस पाइप हम लोगों ने पीछे डलवा दिया है और पीछे से ये पाइप हमारा ऊपर तक जाएगा और पानी ऊपर से नीचे की ओर स्टेप वाइज नीचे की ओर गिरेगा। तो इस तरीके का हम लोगों ने क्रिएशन करवाया है और ये फर्स्ट स्टेप रेडी हो गया। नीचे की ओर भी हम बिल्कुल परस पलस्तर करवा लेंगे लास्ट में। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप रेडी है। ऊपर का जो दीवार है वो थोड़ा सा ऊंचा है ताकि जो हमारा सेकंड स्टेप है वो हमारा ऊंचा हो। आप देख रहे हैं, देखिए अब ये हमारा सेकंड स्टेप बन गया है और पीछे हम लोगों ने बिल्कुल जैसे छत ढलाई होती है उस तरीके से ढलाई करवा ली है और जो यहाँ पे राउंड शेप देना था वहाँ पे उन्होंने बिल्कुल लकड़ी वगैरह लगा के आगे गोल शेप दिया हुआ है और ये पाइप ऊपर की ओर निकाल दिया है ताकि जब पानी हम मोटर लगाएं तो नीचे की ओर से ऊपर आ जाए। तो ये देखिए हमारा तीनों स्टेप इसी तरीके से रेडी हो गया है। सेकंड वाला जो स्टेप है उस पर मैंने पूरी ढलाई करवा दी है ताकि हम किनारे किनारे प्लांट्स भी रखें। और ये सेकंड स्टेप में बिल्कुल हम लोगों ने जैसे दीवार जैसे छत ढलते हैं वैसे ही दो स्टेप हम लोगों ने ऊपर तक ढलाई की है और ये इस तरीके से हमारा प्रोसेस रेडी हो गया। अब अंदर से सारे को ही हमको सीमेंटेड करना है ताकि जब हम इसमें पानी भरें तो वो बिल्कुल गिरे ना। तो अंदर की ओर पूरा हमको सीमेंटेड करना है। तो ये सीमेंटेड करने के बाद हम लोगों ने ऊपर से जहाँ जहाँ सीमेंट दिख रहे थे उनको वहाँ पे स्टोन्स लगा दिए, छोटे छोटे स्टोन्स लगा दिए और उसके बाद हम लोगों ने इसमें वार्निश पेंट करा दिया जिससे जो इसका ग्रेस है वो काफ़ी निखर के आया और मैंने कोई भी अलग से कलर नहीं यूज़ किया है। साथ ही में हम लोगों ने लाइटिंग लगवा दी है, जो कलरफुल लाइट्स चेंजिंग लाइट वाले आते हैं वो हमने लगवा दिया है ताकि इवनिंग का जो लुक है वो काफ़ी खूबसूरत हो। और इस तरीके से कुछ हमने देखिए यहाँ पे प्लांट्स और प्लांटर्स डेकोरेट कर दिए हैं और ऊपर भी लाइटिंग लगी हुई है और ये फाइनल लुक निकल के बहुत ही खूबसूरत आ रहा है। और ये स्टेप वाइज स्टेप जो हम लोगों ने fountain creation कराया तो ऊपर से पानी हमारा सेकंड फ्लोर पे गिरता है और सेकंड से हमारा नीचे की ओर फाइनल आ जाता है। तो इस तरीके से ये fountain creation मैंने करवाया है। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.